नमस्कार, वेबदुने लाइव में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ नेहरेडी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने चंद्रमा पर भारत के दूसरे मिशन चंद्रयान टू की यातरा को शांदार और जांदार बताते हुए चनिवार को का कि आकरी शनो में चान की सतहा पर उतरने से चूकने के बाद उसे चूने और गले लगानी के हमारी इच्छा शक्ति और मजबूत हुई है और आने वाले समय में हम निश्चित रूप से सफल होंगे मोधी वैज्यानिकों से बोले कि आप मखन पर नहीं पत्थर पर लकीर खीचने वाले लोग है चंद्रियान के मिशन नियंतरन कक्ष में भारती अंतरिक शनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्स डॉक्टर केश शिवन और अन्य वैज्यानिकों की मौजूदगी में रास्ट्र को संबोधित करते हुए चंद्रियान का आखरी पड़ाओ भले ही आशा के अनुरूप ना हो रहा हो पर हमें याद रखना चाहिए कि उसकी यात्रा जानदार और शानदार रही है इस वक्त भी हमारा और्बिटर पूरे शान से चंद्रमा का चक्कर लगा रहा है प्रिधान मंद्री ने वग्यानिकों से कहा कि एक दो रुकावटों से आपकी उडान अपने पत से विपत नहीं हो सकती हमें रुकना नहीं है हम निश्चित रूप से सफल होंगे 21 सदी में भारत के आकानशाओ को पूरा करने से कोई ताकत हमें रोक नहीं सकती उन्होंने आने वाले मिश्चिनों के लिए वग्यानिकों को शुपकामना है दी और कहा कि मैं गर्व के साथ कह सकता हूँ कि आपका प्रियास मुल्यवान था और यात्रा भी वैसी ही थी हम अपनी यात्रा का पूर अवलोकन करेंगे और उससे सीखेंगे जल्दी नया सवेरा और उजवल भविश्य हमारे सामने होगा परिणाम अपनी जगा है लेकिन मुझे और पूरे देश को अपने वग्यानिकों और इंजिनियरों पर गर्व है हम आपके साथ है मोदी ने आगे कहा कि हर मुश्किल, हर संघर्ष और हर कठिनाई हमें कुछ सिखा कर जाती है उसी से हमारी आगे की सफल ताट तै होती है देश वासियों को Sisters and Brothers of India कहकर संबोधित करते हुए मोदी ने कहा कि आज भले ही कुछ रुकावट्टे आई हो लेकिन इससे हमारा होसला कमजोर नहीं पड़ा बलकि और मजबूत हुआ है भले ही चंद्रमा की सताप पर हम हमारी योजना के अनुसार नहीं जा पाए हो आज चंद्रमा को छूने की उसे गले लगाने की हमारी इच्छा शक्ती और मजबूत हुई है तो ये तो थी आच्छी खास और रहम खबर जो हमें आप तक पहुचानी थी अन्यम है तुपुन खबरों को जानने के लिए आप सबसे पहले विजिट कीजिए webdunia.com पर और इसी के साथ मुझे आने की नहारेडी को दीजिए जासत तमस्कार